दोस्तो क्या आपको अपनी Free Fire ID में E-Bet चाहिए? आजाओ, दिखा दूँगा थाला केरेक्टर की अबिलिटी के बारे में जानना है? आजाओ, दिखा दूँगा काईरोस केरेक्टर की अबिलिटी के बारे में जानना है? आजाओ, दिखा दूँगा नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है वेरी मज़िदार वीडियो में विकॉस आ चुका है थारा भाई OB44 अपडेट एडवान सर्वर की ला जवाब वाली जानकरी लेकर के जैसे कि OB44 अपडेट के बाद हमारे गेम में काईरोस केरेक्टर आने वाला है इतना ही नहीं दोस्तो फ्री फार वाले वी बैज की जगह इबैज बनाने वाले हैं हमें फ्री में केरेक्टर फ्री में पेट का एकसेस देने वाले हैं और भी बहुत सारे चंजेस होने वाले हैं एंड हमारे गेम में आने वाले अपकमिंग इवेंट, अपडेट, फ्रीफार की मस्तवाली मीम, आप लोगों के फ़नी कमेंट, बोले तो यह वाला वीडियो जखास, वेरी डेंजरस, जिंगा लाला हूँ हूँ होने वाला है, तो चलिए वीडियो को फटाक से सुरू करते है वेल गाईस, अब मैं आपको ओवीफटीफोर अपडेट के बाद आने वाले खतरनाक चिंजस के बारे में बताने वाला हूँ, जिसका नाम है सरवाईवल पेकेज या इवुलूशन पास, इस वाले पेकेज को जो भी पर्चेस करेगा, उसे फायदा नमबर वन ये होगा, क फायदा नमबर दुसरा ये होगा, कि अभी हमारी फ्रेंड लिष्ट में मातर दोसो बंदे ही आपाते हैं, लेकिन अगर हमारे पास में सरवाईवल पेकेज रहेगा, तब प्री फार वाले सव बंदे की लिमिट बढ़ा देंगे, दोसो बंदे के जगह तीन सो बंदे हमार मेने हमें तीन इवो गन, लेवल चार की जो अपग्रेटेट वाली रहेगी, वो हमें तीस दिन के लिए एकसेस करने को मिलेगी, एंड साथ ही स्पेसल चेट वबल्स मिलेगी, स्पेसल आउटपिट दो के जगह चार ले जा पाएंगे, फ्री में कस्टम रूम कार्ट्स मिल अवतार बेनर को अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकेंगे, फ्री फायर की लॉबी को भी कस्टमाइज कर सकेंगे, तो देखे न दोस्तों इस तरह से सर्वाइवल पेकेज या इवलूशन पास नाम का इवेंट या सिस्टम हमारे गेम में ओभी पुटिफोर अप्रेट के बाद आने वाला है, जिस तरह से इंस्टाग्राम में इस्पेशल ब्लू टेक लेने के लिए हमें हर मैने 699 रुपए देने पड़ते हैं ना, सेम उसी तरह से इस तरह का ये सर्वाइवल पेकेज काम करने वाला है, जैसे ही सर्वाइवल पेकेज खतम होने को आएगा, अग साथ ही दोस्तों, ओभी 24 अपडेट जैसी हमारे गेम में आएगा, फ्री फार वाले विकली और मंतली सब्क्रिप्शन में चेंजेस करने वाले हैं, उसे एडजेस्ट करने वाले हैं, और जो सुपर वी आईपी है ना, उसे रिमूव करने वाले हैं, तो जिन भी बंदे के पास अल्रेडी सुपर वी आईपी होगा, उन्हें कमपन से संदेंगे, और जिन के पास नहीं होगा, अपसे नया सिश्टम आने वाला है विकली और मंतली सब्क्रिप्शन का, तो इस तरह से माई लॉट फ्री फार वाले अपडेट के बाद बोलेंगे, पैसा ही पैसा होग इस करेंगे एस, वेल गाइस, अगर आप e-sports lover हूँ, तो मैं आपको BGMI की एक खासम खास important वाली जानकरी बताना चाहूँगा, तो बात ऐसी है कि कुछ दिन पहले एक news निकल कर आ रही थी ना कि BGMI बैन होने वाला है, और मैंने आपको ये भी बुला था कि ये news फेक हो सक करेगा, तो ये वाली news को सुन करके मेरे गुजरात के भाईयो केम चू, मजा मा, कमेंट वाक्स में बता देना, वैसे दोस्तो MOU से आपको कुछ याद आया, फ्री फार वालों ने भी, मतलब गरीना कमपनी ने भी UP गौर्मेंट के साथ MOU साइन किया है, ताकि UP में इंडिय को बुष्ट किया जा सके, परन्तु Free Fire इंडिया नहीं आया, इसलिए अभी तक E-Sport को बुष्ट करने वाला काम स्टाट नहीं हुआ है, जैसे ही Free Fire इंडिया आ जाएगा, सबसे पहले इंडिया में Free Fire इंडिया चेंपियन सिप होगी, उसके बाद में होगा Free Fire इंडिया इं कलेक्षन कम होता है, पर जो लोबी में कलेक्षन वर्सिस करने आता है, वो अक्सर होता है, मैंने न दोस्तो आज तक कलेक्षन वर्सिस तो नहीं किया, लेकिन मुझे इतना पता है कि मेरे Real Life के कलेक्षन से ज़्यादा Free Fire का कलेक्षन है, रियल लाइप में में मेरे पास एक क्या दो जूते हैं, लेकिन Free Fire में जूतों की कमी नहीं है, कपड़े की तो छोड़ दो भाई Free Fire में धेर सारे हैं, अगर आपका भी ऐसा ही होगा तो गाइस कमेंट बाक्स में बता देना, ठीक है वीडियो में आगे बड़े उसके पहले, अगर आपने अभी तक इतनी प्या अगर भी जरूर कर दीजेगा, आओ गैस, अब मैं आपको हमारे गेम में आने वाले अपकमिंग एवेंट्स के बारे में बताने वाला हूँ, तो जिस तरह से होली डेमेज वाले मिसन से हमें कार्निवाल अवतार फ्री में मिल रहा है, इसी अवतार की ठीम पर बना, कार्नि का रियर बंडल हमें अज़ गिववें के रूप में मिलने वाला है, परन्तो बांगलादेस प्लस सिंगापूर सरवर पर रमदान इवेंट तो स्टार्ट हो चुका है, इसी लिए 22 से लेके 30 मार्च के बीच में वहाँ पर रमदान गिववें चलने वाला है, फाइनली गैस है कि हमें वहिकल को टू हेंडेट चलाना है कि वन हेंडेट चलाना है, जो भी हमें पसंद है यहां से एक क्लिक में सेट कर सकते हैं, इन गाइस अपडेट के बाद हमारे गेम में एक खतरनाक वाली गन आने वाली है, जिसका नाम है FGL24, इस गन से ये फाइदा या नुकसान कह सकते हो, ये होने वाला है, कि मानलो आप या कोई इनेमी, गलुवाल के अंदर बंध है, और आगे वाले इनेमी के पास गन है ये वाली, तो अगर हम FGL24 से उस गलुवाल पर मारेंगे, तब गलुवाल के अंदर आग फैल जाएगी, गलुवाल के अंदर अगर कोई बंद बहुत सही कहा रहे हैं और इसकी अबिलीटी का नाम है डिफेंस ब्रेकर जो की पेसिव एबिलीटी रहेगी और इसकी अबिलीटी भाई सची में बहुत खतरनाक है इसके दो पार्ट होने वाले हैं इबिलीटी के दो काम होने वाले हैं पहला काम है डिफेंस मोड और दुसरा काम है ब्रेकर मोड डिफेंस मोड का काम यह होगा कि यह आटोमेटिकली दो इपी पर शेकेंट हमें रिकावर करके देने वाला है जैसे हमारी इपी फूल हो उसके बाद में आएगा breaker mode जैसे ही breaker mode इस्टार्ट होगा ब्रेकर mode कब इस्टार्ट होगा जब EP फूल हो जाएगी तब जो skill user रहेगा आगे वाले enemy को जिसके पास armory है या फिर shield है पहली गोली मारेगा तब से जो skill user है उसकी 5 EP per second consume होना start हो जाएगी मतलब की कम होना start हो जाए देन एक time ऐसा आजाएगा कि जो EP है वो 0 हो जाएगी जैसे 0 हो जाएगी उसके बाद में defense mode start हो जाएगा I hope guys आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि kairos character की ability क्या होनी वाली है एंडियर जैसे कि आपको पता होगा हम सभी की wish list में थाला character तो आ चुका है लेकिन थाला character की ability क्या है किसी को पता नहीं है लेकिन advanced server में मुझे एक नया character देखने मिला जिसका नाम है test boy मतलब free fire वालों ने इसका नाम नहीं रखे है लेकिन इसकी ability का नाम है quantum leap जो की active character की ability होनी वाली है और ability भी बहुत ही गजब और unique है इसकी ability यह है कि जैसी हम इसकी ability on करेंगे आस पास जो भी nearest में 80 meter की range में जो भी knocked player रहेंगे 4 player को detect कर लेगा और जैसी knock player की उपर हम aim करेंगे 2 second के अंदर हम उसकी पास teleport हो जाएंगे तो देखे ना कितने unique ability है तो दोस्तों यह तो confirm नहीं है कि यह किस character की ability है थाला character की है या फिर और किसी character की है अभी कुछ confirm है आपको बता न ability है पाकि थाला character के नाम से तो कुछ पता नहीं चला है या फिर यही थाला character की ability हो सकती है वैसे भी OV44 update के बाद तक हमारे गेम में सायथ से free fire India आ जाएगा एंडियर लास्ट में एक और जानकरी बताना चाहूंगा जिसका भी advanced server open नहीं हो रहा है activation code invalid बता रहा है यह problem free fire वा पाए और आम जनता को नहीं मिल पाए यह free fire वालों ने बहुत गलत किया मुझे बहुत बुरा लगा लेकिन टेंसनल हो गाईस जैसी मुझे और कोई तारीका पता चलेगा advanced server open करने का मैं आपको बता दूँगा या फिर कल या 22 तारीक को सभी के लिए open होगा ही तो ठीक है द